टीवी इंडस्री में बहुत सारी आन स्क्रीन खूबसूरत और कमपैटिबल जोडियां हैं जो एक दूसरे के साथ काफी प्यारी और परफेक्ट नजराती हैं जिन्हें फेमस और परफेक्ट बनाने के लिए मेकर्स इन जोडियों पर बेशुमार पैसा बहाते हैं तब जाकर कि इन जोडियों में से एक किस जोडियों पर मेकर्स ने सबसे जादा भर-भर के पैसा बहाया है जो बहुत कॉस्टली जोड़ा है अगर नहीं जानते तो आज हम आपको टीवी इंडस्री की टॉप सिक्स खूबसूरत और प्यारी जोडियों से रूबरू करा कर बताएंग कि इन जोडियों में से किस जोडियों पर मेकर्स ने भर-भर के पैसा बहाया है तो चलिए जानते हैं इन सब ही जोडियों के बारे में नमबर एक पर हैं मोद कि जोषी ये रिश्ता क्या कहलाता है सीरिया से मशूर हुई मोद कि जोड़ी पर प्रोडियूसर राजन शाही ने भर भर के पैसा खर्श किया था जी हाँ दोनों को खूब सूरत और प्यारी जोड़ी के रूप में दिखाने के लिए इनके आउटपिट से लेकर इनके जूलरी तक पर मेकर्स ने काफी पैसा बहाया था नमबर दो पर हैं एश्वर्या खरे और रोहित सूचनती भागी लक्षमी सीरियल में नजर आ रही एश्वर्या खरे और रोहित सूचनती की जोड़ी पर भी मेकर एकता कपूर बहुत ही जादा पैसा खर्श कर रही हैं ताकि ये दोनों एक दूसरे के साथ परफिक्ट लग सकें जी हाँ एक तक कपूर सबसे जादा इन दोनों की सुख सुविधाओं पर पैसा खर्श करती हैं ताकि दोनों को कोई भी दिक्कत ना हो एक दूसरे के साथ काम करने में पना इश्क में मर जावा सीरियल में नजर आने वाली जैन इमाम और रीम शेक के खूबसूरत और प्यारी जोडी पर प्रोड्यूसर गुल खान बहुत ही जादा पैसा बहाती है जी हाँ गुल खान ने दोनों ही आक्टर्स को पर्सनली वैनिटी वैन दी हुई है ताकि दोनों को किसी भी चीज की दिक्कत ना हो और दोनों आराम से दूसरे के साथ बिना दिक्कत के काम कर सके नमबर चार पर हैं तानिया शर्मा और करन शर्मा ससुराल सिमर का टू में नजर आने वाली तानिया शर्मा और करन शर्मा की लवेबल जोडी पर प्रोड्यूसर रश्मी शर्मा भर भरके पैसा बहाती है जी हाँ वो एक तो दोनों को बराबर हाई फीज देती हैं साथ ही दोनों को हर मन्थ एंड पर एक्स्टर फीज भी देती हैं ताकि ये दोनों शो से जुड़े रहें और अपनी लाइफ इंजॉई कर पाएं पांच पर है सुर्भी दास और अक्षे केलकर कलर्स के सीरियल नीमा डेंजोगा पा में नजर आ रही सुर्भी दास और अक्षे केलकर की पोफेक्ट जोड़ी को एक साथ रखने के लिए और पोफेक्ट दिखाने के लिए प्रोड्यूसर अलिंद श्रिवास्तव इन पर इसा बहाते हैं तो आपको बता दें कि वो कोई और नहीं बलकि ये रिष्टा क्या कहलाता है से मशूर हो रही हरशद चोपडा और प्रनाली राठोर की जोड़ी है जिस पर प्रड्यूसर राजन शाहि जी खोल कर पैसा बहा रहे हैं तब ही तो उन्होंने हरशद चोपड़ा को मूमांगी फीज के साथ परसनल वैनिटी वैन दी हुई है और वहीं प्रणाली राठोर को भी जादा फीज के साथ परसनल वैनिटी वैन और एक असिस्टेंट दिया हुआ है ताकि दोनों को किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो तो दोस्तों आपको इन खरचीली जोडियों के बारे में जानकर क्या कहना है आप हमें कमेंट करके बताएं और ऐसी तमाम खबरे जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें